नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MP ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Compound interest यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद जो चक्रवृद्धि ब्याज का टॉपिक है वो आपको सरल लगने वाला है, ठीक है। तो बने रहिएगा हमारे साथ। इसमें हमने लगभग सभी प्रकार के क्वेश्चंस को ऐड किया है और उनका solution देखने के बाद आपको, आपसे किसी भी प्रकार के क्वेश्चन नहीं छूटेंगे। बाकी टॉपिक, मैथ के बाकी टॉपिक देखना चाहते हैं तो सिंपल सा हमारी Playlist पे जाइएगा। यहाँ पर math topic wise all solution is here नाम से Playlist है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो आप यहाँ से जाकर के वीडियो देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, महेश आठ हज़ार आठ हज़ार पाँच सौ साठ रुपये की राशि चार प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से दो वर्ष के लिए निवेश करता है। दो वर्ष के बाद उसे चक्रवृद्धि ब्याज की लगभग कितनी राशि प्राप्त होगी? तो सिंपल सा इसमें सी आई निकालना है, Compound interest. ठीक है, तो अभी तक आप निकालते रहेंगे ये फॉर्मूले से कि जो Compound interest है बराबर कितना होता है, P into one plus one upon R to the power N minus one से, है ना। इस फॉर्मूले का आप यूज करते थे, लेकिन मैं जो आज तरीका बताने जा रहा हूँ इसमें हमको फॉर्मूले का यूज नहीं करना है। ठीक है, बिना फॉर्मूले का यूज किए हम चक्रवृद्धि ब्याज को किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आ जाए बिना फॉर्मूले के करना है और कम समय में करना है। ठीक है, सिंपल सा देखो, हमको गिवन क्या है, प्रिंसिपल गिवन है आठ हज़ार पाँच सौ साठ। ठीक है, रेट गिवन है चार प्रतिशत, टाइम गिवन है इतना गिवन है, टू ईयर गिवन है। ठीक है, इतना हमको गिवन है एग्जाम क्वेश्चन में। सिंपल सा सॉल्व कर लीजिए। देखिए जो रेट दी है चार परसेंट का मतलब क्या होता है, इसको अगर मैं फ्रैक्शन वैल्यू इसकी निकालूं तो चार परसेंट का मतलब होता है एक बटे पच्चीस। सिंपली चार बटे सौ करेंगे तो ये चार एकम चार और पच्चीस चौको सौ, तो एक बटे पच्चीस आ जाएगा। अगर आपको फ्रैक्शन याद नहीं है तो आपको करना पड़ेगा, ठीक है, परसेंटेज का फ्रैक्शन याद करना पड़ता है सबको। तो ये है प्रिंसिपल, ये है अमाउंट। ठीक है, तो देखिए जो रेट होता है ना, रेट का जो रेशियो होता है ये ये बताता है कि पच्चीस रुपये पर इस रेट पे चार परसेंट की रेट पे पच्चीस रुपये पे एक रुपये ब्याज मिलता है। अगर पच्चीस रुपये प्रिंसिपल होता और चार परसेंट की रेट होती तो उसमें कितना ब्याज मिलता, एक रुपये। पहला क्वेश्चन इसलिए मैं इसमें जोर दे के समझा रहा हूँ। ठीक है, ये है प्रिंसिपल, ये है रेट, ये है टाइम। ठीक है, तो जो ये रेट है ना, रेट का जो रेशियो आया वन एक बटे पच्चीस आया, पच्चीस है प्रिंसिपल, पच्चीस का चार परसेंट एक होता है, इसका मतलब ये होता है। ठीक है, चलिए <clears throat> तो सिंपली पच्चीस रुपये क्या हो गया हमारा प्रिंसिपल। अब एक रुपये का क्या मिल रहा है, पच्चीस रुपये पे एक रुपये ब्याज मिल रहा है, तो मूलधन में अगर ब्याज जोड़ दो, प्रिंसिपल में अगर इंटरेस्ट जोड़ दो तो वो बन जाता है अमाउंट, यानी कि ए। तो पच्चीस और एक कितना हो जाएगा, छब्बीस। ठीक है, तो ये पहले साल के लिए हमारा क्या हो गया, प्रिंसिपल। पहले साल के लिए हमारा प्रिंसिपल हो गया पच्चीस और अमाउंट हो गया छब्बीस। <clears throat> ठीक है, पच्चीस रुपये था, एक रुपये ब्याज मिला पहले साल में, तो अब हो गया छब्बीस। तो निकालना कितने साल के लिए, लेकिन निकालना है हमको दो साल के लिए, तो सिंपली इसको ये एक साल के लिए, दो साल के लिए कितना हो जाएगा, पच्चीस पच्चीस और यहाँ पे हो जाएगा छब्बीस। ठीक है, दो साल, तीन साल होता तो एक बार और पच्चीस, एक बार और छब्बीस। ठीक है, सिंपली इसका मल्टीप्लाई कर लो। पच्चीस पच्चीस कितना होता है, छः सौ पच्चीस। छब्बीस और छब्बीस कितना होता है, छः सौ छिहत्तर होता है। ठीक है, तो हमारा जो प्रिंसिपल है वो कितना आ गया, छः सौ पच्चीस आ गया है। अमाउंट कितना आ गया, छः सौ छिहत्तर आ गया है। इस मेथड में आया है, है ना, रेशियो में। लेकिन क्वेश्चन में हमको क्या बोलता है कि जो प्रिंसिपल है ना, जो प्रिंसिपल है वो 625 ना होके 8560 है। 625 ना होके 8560 है। ठीक है, तो मैं 625 में कितने का मल्टीप्लाई करूँगा कि 8560 आ जाए, तो मैं इस पे मल्टीप्लाई कर देता हूँ 8560 बटे 625 का। ठीक है, अब 625 में अगर इसका मल्टीप्लाई करोगे तो सिंपली ये आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर क्या है, ये जो 625 है ना, इसका मल्टीपल नहीं है, इसका मल्टीपल नहीं है, इसलिए इत, ऐसे करके कर रहे हैं। नहीं तो जो आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलते हैं वो डायरेक्ट मल्टीपल होंगे प्रिंसिपल के, जो प्रिंसिपल दिया रहेगा उसका ये डायरेक्ट मल्टीपल होगा। ठीक है, तो वहाँ पे आपको डायरेक्ट बन जाएगा। लेकिन इस क्वेश्चन में थोड़ा सा लेंदी दिया हुआ है, है ना, थोड़ा सा, तो इसको मैंने डायरेक्टली क्या कर लिया, आठ हज़ार पाँच सौ साठ बटे छः सौ पच्चीस मान लिया। छः सौ पच्चीस से छः सौ पच्चीस ये कट जाएगा यहाँ पे ऐसे, तो बचेगा कितना, आठ हज़ार पाँच सौ साठ, यानी कि छः सौ पच्चीस में अगर इसका मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा। ठीक है, समझ गए। तो 625 में अगर मल्टीप्लाई किए हो इसका तो आया है ये प्रिंसिपल। इसी तरह से ये अमाउंट भी रेशियो का है ना, तो ये अमाउंट छः सौ छिहत्तर है। अगर इस पे मल्टीप्लाई, प्रिंसिपल पे मल्टीप्लाई किए हो आठ हज़ार पाँच सौ साठ बटे छः सौ पच्चीस का, तो अमाउंट पर भी आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आठ हज़ार पाँच सौ साठ बटे छः सौ पच्चीस का। ठीक है, तो सिंपली अब मैं यहाँ पे मिटा देता हूँ, जगह नहीं है तो।
तो इसमें छः सौ छिहत्तर में किसका मल्टीप्लाई कर दूँ मैं, आठ हज़ार पाँच सौ साठ बटे छः सौ पच्चीस का। ठीक है, किए देते हैं। चलो क्या आया था, अमाउंट आ गया था छः सौ छिहत्तर, इस पर मल्टीप्लाई कर देना है आठ हज़ार पाँच सौ साठ बटे छः सौ पच्चीस का। ठीक है, चलो इसको सॉल्व कर लो। पाँच से काटो, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस और पचम पच्चीस आ जाएगा। पाँच एकम पाँच, यहाँ पे पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस। ठीक है, सिंपली छः सौ छिहत्तर और सत्रह बारह का मल्टीप्लाई करोगे, है ना, सत्रह बारह का मल्टीप्लाई करना करोगे और एक सौ पच्चीस से भाग दे दोगे तो कितना आ जाएगा, नौ हज़ार दो सौ अंठावन। पॉइंट में कुछ रहेगा लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला, लगभग निकालो, तो नौ हज़ार दो सौ अंठावन आ जाता है अमाउंट। ठीक है, पॉइंट फोर जीरो है लेकिन पॉइंट को हटा देना है क्योंकि अपन को लगभग निकालना है, तो अपन पूरी पूरी वैल्यू लेंगे, कितना, नौ हज़ार दो सौ अंठावन। तो हमारा अमाउंट कितना आ गया, नौ हज़ार दो सौ अंठावन। ठीक है, ये आ गया नौ हज़ार दो सौ अंठावन हमारा ओरिजिनल अमाउंट। प्रिंसिपल कितना दिया हुआ है, आठ हज़ार पाँच सौ साठ है। तो अमाउंट में से अगर आप प्रिंसिपल को घटा दोगे, अमाउंट में से प्रिंसिपल को घटा दोगे तो क्या आ जाएगा हमारा Compound interest, यानी कि ब्याज आ जाएगा, चक्रवृद्धि ब्याज आ जाएगा। तो आठ इसमें से घटा दो, आठ की आठ, ये पंद्रह में से छः जाएंगी तो बचेगा कितना, नाइन, और नौ में, नौ में से बारह में से छः जाएंगी तो बचेगा छः, और नौ में से नौ जाएंगी तो कुछ नहीं बचेगा। यानी कि जो Compound interest है वो आ गया छः सौ अंठानवे। ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। ठीक है, क्या सीखा अपन को, रेट को क्या करना है, जो रेट दी है रेट को फ्रैक्शन में चेंज करना है। जैसे मान लो दस परसेंट दी है तो दस परसेंट मतलब कि एक बटे दस, तो प्रिंसिपल क्या कर दोगे दस, और ब्याज जोड़ दोगे तो अमाउंट क्या आ जाएगा ग्यारह। ठीक है, अब कितने साल के लिए, दो साल के लिए है तो दो, एक यहाँ पे दस लिखो, यहाँ पे ग्यारह, तीन है तो तीन बार दस लिखो, तीन बार ग्यारह। ठीक है, तो जितने बार बोले फिर इनका कर देना है मल्टीप्लाई। फिर मान लो दो साल के लिए इनका कर दो मल्टीप्लाई, तो यहाँ दिया है सौ और यहाँ पे दिया है इसका मल्टीप्लाई वन टू वन, तो यहाँ पे दिया होगा कि इसका जो प्रिंसिपल है वो है एक हज़ार। ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में जो बिल्कुल डायरेक्टली मल्टीप्लाई हुआ। तो जो ओरिजिनल वैल्यू है प्रिंसिपल की वो इससे कितना मल्टीप्लाई है, दस, तो जो अमाउंट होगा ना ये भी मल्टीप्लाई होगा दस से, मतलब कि ये जो प्रिंसिपल है ये दस का मल्टीप्लाई है ओरिजिनल में, तो अमाउंट भी दस का मल्टीपल होगा ओरिजिनल में, तो ये हो जाएगा बारह सौ दस। I think आपको समझ में आया होगा और आप अब गलती नहीं करेंगे, ठीक है। फॉर्मूले को गलती से यूज नहीं करना है, वो बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग होता है और सरल करने में भी प्रॉब्लम जाती है, ठीक है। तो फॉर्मूले का यूज नहीं करेंगे अपन, इस मेथड का यूज करेंगे, सरल है, समझ में आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो वर्ष बाद आठ प्रतिशत प्रतिवार्षिक की दर से आर एस तीन हज़ार की राशि पर कितना चक्रवृद्धि ब्याज मिलेगा, ठीक है। तो जो गिवन है ये एग्जाम में नहीं लिखना है, मैं यहाँ सिर्फ समझने के लिए लिखवा रहा हूँ, एग्जाम में आपको देखते ही आंसर करना है, ठीक है। तीन हज़ार की यहाँ पर पी तीन हज़ार है गिवन, are आठ प्रतिशत है, ठीक है। आठ प्रतिशत को क्या लिख सकते हैं अपन लोग, आठ प्रतिशत को लिख सकते हैं दो बटे पच्चीस, है ना, रेशियो में। ये कैसे आता है, आठ बटे सौ, चार दूनी चार दूनी आठ और पच्चीस चौको सौ, तो दो बटे पच्चीस इस तरह से निकाला जाता है, ठीक है। लेकिन आपको याद रखना है, ज़्यादातर फ्रैक्शन याद होने चाहिए, ठीक है, परसेंटेज के। फिर टाइम कितना दिया हुआ है, टाइम दिया है अपन को दो ईयर, टू ईयर, ठीक है, इतना हमको गिवन है। तो अपन कर लेते हैं, यहाँ पे लिखो पी, यहाँ पर लिखो ए, सिंपल सा इसी तरह से करना है। पी, पी कितना है हमारा, तो मैं पिछले क्वेश्चन में आपको बता चुका हूँ, जो पी होता है वो होता है रेट के नीचे वाला ये, ठीक है, इस ये पी, इसका मतलब यह होता है जो रेट में आठ प्रतिशत लिखा है ना, इसको फ्रैक्शन में चेंज करने के बाद इसका मतलब ये हो जाता है कि पच्चीस का आठ प्रतिशत दो है, मतलब पच्चीस रुपये पे आठ परसेंट की दर से दो रुपये मिलते हैं, यानी कि पच्चीस रुपये क्या हो गया हमारा मूलधन, यानी कि पी प्रिंसिपल। दो रुपये ब्याज मिला तो कितना हो जाएगा सत्ताईस, तो अमाउंट कितना हो जाएगा सत्ताईस रुपये। लेकिन ये एक वर्ष नहीं है, ये कितना है दो वर्ष है, तो एक, एक वर्ष का पच्चीस सत्ताईस, दूसरे वर्ष का क्या हो जाएगा पच्चीस सत्ताईस, ठीक है। इनका मल्टीप्लाई करो तो हो गया छः सौ पच्चीस और सत्ताईस सत्ताईस सात सौ उनतीस, ठीक है। स्क्वायर तो कम से कम थर्टी तक तो याद ही होंगे सबको, है ना, ऐसी अपेक्षा है। तो ये आ गया हमारा छः सौ पच्चीस, लेकिन क्वेश्चन में दिया है कि जो प्रिंसिपल है वो छः सौ पच्चीस ना होगा, कितना है तीन हज़ार है, ठीक है, तीन हज़ार है, <clears throat> छः सौ पच्चीस ना हो गया तीन हज़ार है। आज तो MP ACADEMY वालों ने कसम खा रखी है कि मतलब डायरेक्ट जो कटते हो ऐसे नहीं देना है ना, मल्टीपल नहीं देना है। ये भी देखो, ये वाला क्वेश्चन पिछले क्वेश्चन जैसा इसका मल्टीपल नहीं है, तो सिंपली आप कुछ ना किया करो, जैसे मल्टीपल नहीं है दिख गया, सिंपली इसको मल्टीप्लाई कर दो तीन हज़ार बटे छः सौ पच्चीस से, है ना भाई। इसमें तीन हज़ार बटे छः सौ पच्चीस का मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा तीन हज़ार। तो जिसका मल्टीप्लाई यहाँ पे किए हो उसी का मल्टीप्लाई करना है यहाँ पे अमाउंट पे भी, यानी कि अमाउंट पे भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तीन हज़ार बटे छः सौ पच्चीस का, ठीक है। तो इसको अब मैं यहाँ पे रब कर देता हूँ, आगे कर लेते हैं। बस अपन को ये निकालना होता है ये मल्टीपल, ठीक है।
ठीक है, तो कितना हो जाएगा, तीन हज़ार बटे छः सौ पच्चीस मल्टीप्लर मल्टीप्लाई करना किससे, सात सौ उनतीस से, हमारे अमाउंट से, ठीक है। <clears throat> काट दो इसको, पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस होता है, है ना, पच्चीस का स्क्वायर है ये तो पच्चीस बार चला जाएगा। इसको काटो, पच्चीस एकम पच्चीस बचा पाँच, पच्चीस दूनी पचास यानी कि एक सौ बीस। अभी और काट दो, पचम पच्चीस, पाँच दूनी दस और पाँच चौको बीस, आ गया चौबीस, ठीक है, यानी कि आ गया चौबीस गुणे सात सौ उनतीस और बटे में आ जाएगा पाँच, ठीक है। तो सिंपली इसका मल्टीप्लाई कर लो, चौबीस गुणे सात सौ उनतीस करोगे तो कितना आ जाएगा, सत्रह हज़ार चार सौ छियानवे, ठीक है, मल्टीप्लाई कर लेना और ये पाँच से डिवाइड कर दो इसको, तो <clears throat> कितना आ जाएगा, पाँच ती पंद्रह, पाँचों को बीस, पाँच नाम पैंतालीस, पाँच ती पंद्रह दो बचा, पाँचों को बीस, चार बचा, पाँच नाम पैंतालीस, चार बचा छियालीस हो जाएगा। एक बार और पाँच नाम पैंतालीस बचा एक, तो दशमलव लगाओगे, पाँच दूनी दस, तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे दशमलव दो हमारा ये जो है ओरिजिनल अमाउंट है, ठीक है, तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे दशमलव दो, तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे दशमलव दो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा अमाउंट। प्रिंसिपल कितना है, तीन हज़ार है। हमको निकालना क्या है, सी आई यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज निकालनी है। तो क्या करेंगे, सिंपली इसमें से इसको माइनस कर दो, तो तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे दशमलव दो दो जीरो में तीन हज़ार जाएंगे तो कितना बचेगा, चार सौ निन्यानवे दशमलव टू जीरो, यानी कि option number B right answer हो जाएगा, ये चार सौ निन्यानवे दशमलव दो जीरो। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीसरा है, पमीला ने आर एस पैंतीस हज़ार दो वर्ष के लिए पाँच वर्ष पाँच प्रतिशत की दर से निवेश किया, दो वर्ष के बाद उसे चक्रवृद्धि ब्याज के रूप में कितनी राशि प्राप्त होगी। सिंपल है, प्रिंसिपल कितना है, पैंतीस हज़ार, ठीक है, पैंतीस हज़ार है। रेट कितना है, फाइव परसेंट है, और टाइम कितना है, टू ईयर है, ठीक है, दो वर्ष है। तो सिंपल सा पाँच परसेंट को अगर फ्रैक्शन में लिखना है तो कितना आ जाएगा, एक बटे बीस, ठीक है। कैसे, पाँच बटे सौ करेंगे तो पाँच एकम पाँच, पाँच और बीस पंचे सौ, है ना, एक बटे बीस आ जाएगा। तो प्रिंसिपल और अमाउंट सभी क्वेश्चन में ऐसे करना है। नीचे वाला प्रिंसिपल हो गया बीस, कैसे मैं समझा चुका हूँ। तो अमाउंट कितना हो गया इक्कीस, कितने साल तक, दो साल तक, तो यहाँ पे भी बीस, यहाँ पे भी इक्कीस। इसका मल्टीप्लाई करोगे तो दो दूनी चार यानी कि चार सौ, और यहाँ पे कितना आ जाएगा चार सौ इकतालीस, इक्कीस का स्क्वायर, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला है कि ये जो प्रिंसिपल है वो चार सौ ना हो के कितना है, पैंतीस हज़ार है, थर्टी फाइव थाउजेंड है।
ठीक है, तो ये इसका चार सौ का कितना मल्टीपल है, तो ये भी नहीं कटेगा, ठीक है, ये पूरा पूरा नहीं कटेगा। तो मैंने आपको बताया जो नहीं कटता है तो उसमें सिंपल सा लिख दो आप कितना, पैंतीस हज़ार जो यहाँ पे दिया है उसी को लिख दो, बटे में इसको नीचे चार सौ लिख दो, ठीक है। यानी कि इसमें चार सौ में पैंतीस हज़ार बटे चार सौ का मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा पैंतीस हज़ार। तो जो मल्टीप्लाई यहाँ पे किए हो वही मल्टीप्लाई कर देना है अमाउंट में, तो अमाउंट आ जाएगा। तो अमाउंट में कर दो, चार सौ इकतालीस अमाउंट है ना, चार सौ इकतालीस में गुणा कर दो किसका, पैंतीस हज़ार बटे चार सौ का, तो ये और ये कट जाएगा, ठीक है। और चार से कट जाएगा क्या ये, चार सत्ते अट्ठाईस, चार अट्ठे बत्तीस, नहीं कटेगा, ठीक है, दो से कट जाएगा, दो दो दूनी चार, दो एक कम दो, दो सत्ते चौदह और दो पंचे दस, यानी कि एक सौ पचहत्तर गुणे चार सौ इकतालीस बटे दो, तो चार सौ इकतालीस गुणे एक सौ पचहत्तर करेंगे आप तो आ जाएगा सतहत्तर हज़ार एक सौ पचहत्तर, सतहत्तर हज़ार एक सौ पचहत्तर बटे दो कर दो, तो दो कितना कितना आ जाएगा, दो तिहाई छः, एक बचा तो दो अट्ठे सोलह, एक बचा दो पंचे दस, फिर एक बचा तो दो अट्ठे क्या हो जाएगा सोलह, और फिर कितना पंद्रह है तो दो सत्ते चौदह, फिर कितना बचा दो सत्ते चौदह, एक बचा दशमलव लगा के दो पंचे दस, यानी कि अपना अमाउंट आ गया है अड़तीस हज़ार, ये हो गया अड़तीस हज़ार पाँच सौ सतासी दशमलव पाँच, ठीक है, अड़तीस हज़ार पाँच सौ सतासी, अड़तीस, अड़तीस हज़ार पाँच सौ सतासी दशमलव पाँच, ये आ गया था अमाउंट, ठीक है, ये अमाउंट है। प्रिंसिपल कितना है, पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार है, तो ये क्या है, प्रिंसिपल है, ठीक है। तो अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस कर दो तो आ जाएगा ब्याज, ठीक है। तो पाँच की पाँच आ जाएंगी, पाँच की आ जाएंगी पाँच दशमलव, यहाँ पे सेवन एट फाइव, आठ में से पाँच जाएंगी तीन, तो कितना आ गया पैंतीस सतासी दशमलव पाँच रुपये। Option number A, option number A right answer हो जाएगा, ठीक है। अगर आपने पहला क्वेश्चन समझ लिया है ना तो इसके बाद ये पहला दूसरा तीसरा सेम है, आपसे खुद से बन जाएंगे। चलिए दोस्तों हमारे पास है क्वेश्चन नंबर चार और इसको भी सेम करना है, जैसे पहला दूसरा तीसरा किया बिल्कुल सेम करना है। देखो पी दिया है कितना, पाँच हज़ार छः सौ नब्बे, आर दिया है पाँच प्रतिशत, यानी कि इसको फ्रैक्शन में क्या लिख देंगे, एक बटे बीस, ठीक है। और क्या दिया है वर्ष, तीन वर्ष के लिए, एन का मान दिया है तीन ईयर, ठीक है।
सिंपली जैसे अब पहले करते थे, बस ईयर चेंज हो गया, पहले दो थे अब तीन थे, है ना। अब थोड़ा थोड़ा कठिनता बढ़ती जाएगी जैसे जैसे अपन क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ेंगे तो कठिन होते जाएंगे। तो यहाँ पे क्या लिखना है, पी, यहाँ पे लिखना है ए, है ना, हमेशा की तरह। पी कितना है, बीस, और ब्याज जोड़ दोगे तो अमाउंट आ जाएगा यानी कि इक्कीस। तीन वर्ष है तो इसको तीन बार लिख दो, इक्कीस इक्कीस। अब बीस का क्यूब कितना होता है, दो दूनी चार दूनी आठ, आठ हज़ार, और इक्कीस का क्यूब होता है बानबे इकसठ, ठीक है, बानबे इकसठ होता है। लेकिन क्वेश्चन में क्या है, ये हमारा जो प्रिंसिपल है ना, इस प्रिंसिपल की वैल्यू आठ हज़ार ना होके पाँच हज़ार छः सौ नब्बे है। कितनी है, पाँच हज़ार छः सौ नब्बे है, ठीक है। तो ये आठ हज़ार से डिविजिबल तो है नहीं, ये मल्टीपल तो है नहीं ये पाँच हज़ार छः सौ नब्बे का। तो सिंपल सा जैसे मैंने आपको पिछले क्वेश्चंस में बताया है, क्या करोगे आप, पाँच हज़ार छः, सॉरी वही कलर चूज़ कर लिया, पाँच हज़ार छः सौ नब्बे बटे में आठ हज़ार का मल्टीप्लाई करना, करना पड़ेगा, बटे में आठ हज़ार, इसका मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। तो जितने का मल्टीप्लाई यहाँ प्रिंसिपल में करने से इसको आया है, इसमें मल्टीप्लाई करने से जितने का मल्टीप्लाई करने से ये आता है, उतना ही मल्टीप्लाई अमाउंट में किया जाता है, ठीक है। चौथा क्वेश्चन है, तो ज़्यादा परेशानी तो जा नहीं रही होगी, समझ गए हैं पिछले क्वेश्चंस में। तो सीधे सीधे बानबे इकसठ में इसका मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। चलो बानवे इकसठ में किसका मल्टीप्लाई कर दें अपन लोग, पाँच हज़ार छः सौ नब्बे बटे में क्या कर दें, आठ हज़ार, ठीक है। तो देखो लगभग में निकालनी है, कुछ नीचे क्वेश्चन देखो क्या लिखा है, लगभग में, तो इसको अप्रोक्सीमेशन वाले मेथड से कर लो, ठीक है। इसको काटे तो ये कितना हो जाएगा, ये जीरो से जीरो काट दो, ठीक है। फिर अब मैं इसको क्या करता हूँ, अप्रोक्सीमेशन वाले मेथड से करता हूँ ताकि ज़्यादा मल्टीप्लाई करने को नहीं पड़ेगा। मैं इसको लिख देता हूँ बानबे साठ, ठीक है, बानबे साठ लिख लेता हूँ। पाँच सौ उनहत्तर को लिख लेता हूँ मैं पाँच सौ सत्तर, ठीक है, बटे में क्या है, आठ सौ है। इससे क्या होगा कि जो कैलकुलेशन है ना वो थोड़ी सरल हो जाएगी। अब ये जीरो को इस जीरो से काट दो, इस जीरो को इस जीरो से काट दो, नौ सौ छब्बीस गुणे संतावन कर लो, तो नौ सौ छब्बीस गुणे संतावन ये आ जाएगा आपका five two seven eight two, divide by कितना है, आठ है, ठीक है, डिवाइड बाई आठ है, ठीक है। तो आठ से अगर इसको भाग दोगे तो अपना आ जाएगा कितना, हमारा आ जाएगा देखिए आठ five two seven eight two है ना, ठीक है, आठ पंचे चालीस, आठ छंग अड़तालीस, आठ सत्ती, आठ छंग अड़तालीस, यानी कि आया सिक्स, कितना बचेगा अड़तालीस चार बावन, तो सैंतालीस हो गया, आठ पंचे चालीस, बचा कितना सात, अठहत्तर हो जाएगा, आठ नाम बहत्तर, आठ नाम बहत्तर, बचा छः, बासठ हो गया। तो इस पर मैं मान लेता हूँ आठ अठिया चौंसठ मान लो, ठीक है, इसको आठ अठिया चौंसठ, बासठ है तो आठ सत्ते छप्पन सात मान लो, ठीक है, छः हज़ार पाँच सौ संतानवे बार गया, ठीक है। तो जो हमारा अमाउंट है ना, अमाउंट कितना आ गया छः हज़ार पाँच सौ संतानवे, और जो प्रिंसिपल, ये अमाउंट है, प्रिंसिपल कितना था पाँच हज़ार छः सौ नब्बे, इसको माइनस कर दो तो आएगा कितना सेवन, नाइन में जाएंगी तो जीरो, पंद्रह में से छः गई नौ, और यहाँ पे कुछ नहीं तो नौ सौ सात। अब इन आंसर में देख लो नौ सौ सात के नज़दीक कौन सा है, ठीक है, तो वो है कौन सा आठ सौ संतानवे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। ये था अप्रोक्सीमेशन का मेथड। लेकिन अगर अब ऐसे आंसर मिलेंगे कि जो बिल्कुल आसपास हों तो उनके लिए तो आपको क्लियर करना पड़ेगा, तो आप अपन वो भी देख लेते हैं फास्ट जल्दी से, ठीक है। तो इसके लिए तो अपन को बानवे इकसठ गुणे पाँच फाइव सिक्स नाइन जीरो है ना, बटे में क्या था आठ हज़ार, ये जीरो से जीरो तो कट जाएगा, इसका मल्टीप्लाई आ जाएगा कितना, इसका मल्टी आ जाता है five two six nine five zero nine, बटे में क्या आएगा आठ सौ, ठीक है, ये इतना अलग है। इसको जब इसका भाग देंगे इसमें तो कितना आ जाता है six five eight six, six five eight six आ जाता है, सिक्स फाइव एट सिक्स, ठीक है। सिंपली ये क्या आ गया अमाउंट, प्रिंसिपल गिवन है पाँच छः पाँच हज़ार छः सौ नब्बे, तो इसमें से पाँच हज़ार छः सौ नब्बे को क्या कर दो माइनस कर दो, क्योंकि प्रिंसिपल अमाउंट में प्रिंसिपल घटाएंगे तभी तो ब्याज आएगा। तो देखो इसको मिटा के मैं यहाँ पे लिखूंगा, ठीक है, यहाँ पे ये मतलब माइनस करके छः छः आ जाएगा, अठारह में से नौ जाएंगी तो कितना आ जाएगा, अठारह में से नौ चली जाएंगी तो बचेगा कितना नौ, नाइन, और पंद्रह में से पंद्रह में से कितना जाएगा सात, तो आठ सात पंद्रह होते हैं यानी आठ सौ छियानवे। तो देखिए ये कितना आ गया आठ सौ छियानवे, यानी कि अप्रॉक्स कितना है आठ सौ संतानवे, ठीक है। यहाँ पे पॉइंट भी रहता है, सिक्स फाइव एट सिक्स में कुछ पॉइंट में आ रहा होगा तो यहाँ पे फिर एक कम हो जाएगा, तो यहाँ पे कितना आ जाता है आठ सौ संतानवे आ जाता है, ठीक है। तो अप्रोक्सीमेशन से करेंगे जल्दी हो जाएगा, ठीक है।
सौ रुपये की राशि पर चार प्रतिशत ब्याज की दर से दो वर्ष के अंत में कितना चक्रवृद्धि ब्याज मिलता है। तो अब फास्ट करेंगे, ठीक है, बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो ठीक है, प्रिंसिपल हमारा पैंतालीस सौ बताने की ज़रूरत नहीं है, लिख देता हूँ। पैंतालीस सौ क्या है प्रिंसिपल, are कितना है चार प्रतिशत, ठीक है, फ्रैक्शन कितना हो जाएगा एक बटे पच्चीस, और जो टाइम है वो हमको दिया है टू ईयर, ठीक है, टू ईयर। चलो सॉल्व करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, प्रिंसिपल लिखना है यहाँ पर, यहाँ पर लिखना है अमाउंट, ठीक है, यहाँ पर लिखना है अमाउंट। <clears throat> प्रिंसिपल कितना है पच्चीस, तो पच्चीस लिख दो। अमाउंट कितना है पच्चीस में ब्याज जोड़ दो एक, तो छब्बीस अमाउंट हो गया। कितने साल के लिए, दो साल के लिए, तो इसको दो बार लिख दो, यहाँ पे भी छब्बीस। पच्चीस पच्चीस कितना होता है छः सौ पच्चीस, और छब्बीस का स्क्वायर कितना होता है छः सौ छिहत्तर, ठीक है। तो क्वेश्चन में बोला है कि प्रिंसिपल छः सौ पच्चीस ना होकर कितना है पैंतालीस सौ, ठीक है। अब इसका ये डायरेक्ट मल्टीप्लाई तो है नहीं, तो इसको क्या करोगे, इसमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा पैंतालीस सौ बटे छः सौ पच्चीस से, ठीक है। छः सौ पच्चीस में मल्टीप्लाई कर दोगे पैंतालीस सौ बटे छः सौ पच्चीस का, तब जाके क्या आएगा, इस पैंतालीस सौ बटे छः सौ पच्चीस का मल्टीप्लाई करोगे तब जाके पैंतालीस सौ आएगा। तो सेम जिसका मल्टीप्लाई यहाँ किया हो उसका मल्टीप्लाई यहाँ पे कर दो, तो छः सौ छिहत्तर पर भी मल्टीप्लाई किसका कर देंगे, पैंतालीस सौ बटे छः सौ पच्चीस का, ठीक है। ठीक है, चलिए करते हैं। पैंतालीस सौ बटे छः सौ पच्चीस, इसका मल्टीप्लाई करना है किसमें हमको, छः सौ छिहत्तर में। इसको काट दो, इसको काटो पच्चीस से तो पच्चीस, पच्चीस छः सौ पच्चीस है ना। इसको काटो पच्चीस से तो पच्चीस एक कम पच्चीस, और कहाँ लिखूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ, पच्चीस से कम पच्चीस, दस पैंतीस बीस बचेगा, पच्चीस अट्ठे दो सौ, यानी कि एक सौ अस्सी आ जाएगा, ठीक है। ये आ गया एक सौ अस्सी। और काट दो पचम पच्चीस, इसको काटो तो पाँच तीन पंद्रह और तीन पंच का तीस, यानी कि ये आ जाएगा छत्तीस, ठीक है। अब अपन को क्या करना है, छत्तीस और छः सौ छिहत्तर का मल्टीप्लाई कर लो, छः सौ छिहत्तर गुणे छत्तीस, ठीक है, छत्तीस गुणे छः सौ छिहत्तर करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीस का मल्टीप्लाई कर दो पहले तो जीरो तीन छंग अठारह और तीन सत्ते इक्कीस, तीन छंग अठारह दो बीस आ गया यहाँ पे। अब छः का मल्टीप्लाई कर लो, छः छः छत्तीस, छः सत्ते बयालीस, चार बचेगा, छः छः छत्तीस चार चालीस, यानी कि कितना आ गया छः आठ पाँच तेरह की तीन हासिल एक, दो एक तीन चार दो, चौबीस हज़ार तीन सौ छत्तीस आ गया, ठीक है। तो ये तो मल्टीप्लाई है किसका, इस छत्तीस ये छत्तीस और छः सौ छिहत्तर का मल्टीप्लाई है, लेकिन बटे में अभी पाँच बचा है ना, ये पाँच बचा है, ये पाँच, तो इसको पाँच से भाग कर दो, यहाँ पे पाँच से भाग कर दो, कितना जाएगा, पाँच चौको बीस, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच चौको बीस, पाँच अट्ठे चालीस, थोड़ा अच्छे से लिख देते, पाँच चौको बीस, पाँच अट्ठे चालीस, बचा ती तैंतीस, तो पाँच छक्के तीस, फिर बचा छत्तीस, पाँच सत्ते पैंतीस, एक बचा तो दशमलव पाँच, ठीक है, सॉरी पाँच दूनी दस है ना, तो दो बचेगा दशमलव में, <clears throat> ठीक है। तो ये क्या आ गया, अमाउंट आ गया। हमको क्या निकालना है, चक्रवृद्धि ब्याज कितना मिल सकता है ये निकालना है। तो अपन क्या करेंगे, ब्याज में से माइनस कर देंगे किसको, प्रिंसिपल को, जो कि प्रिंसिपल गिवन है, कितना है four five double zero, four five double zero, इस दशमलव जीरो कर लो। अब इसको माइनस कर लो, चलो यहाँ जाएगा दो, ठीक है, और सात, यहाँ पे छः, आठ में पाँच जाएंगे तीन, तो three six seven point two zero ये आ जाएगा हमारा ब्याज। Option number three six seven two zero, option number C will be right answer. चलिए छठवां क्वेश्चन है हम, हम हमारे सामने। तीन वर्ष के बाद बारह दशमलव पाँच प्रतिशत की दर से चौरासी सौ की राशि कितना चक्रवृद्धि ब्याज उपचित होगा। ठीक है, तो गिवन क्या है हमको, पी दिया है चौरासी सौ, ठीक है, आर कितना है बारह दशमलव पाँच प्रतिशत, यानी कि इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होगी वन बाई एट, ठीक है, और टाइम कितना दिया है, तो टाइम दिया है तीन वर्ष, ठीक है, थ्री ईयर दिया है। चलिए तो सिंपल सा जैसा अपन सीखे हैं शुरू क्वेश्चन से, यहाँ पे लिखना है पी, यहाँ पे लिखना है ए। तो देखो पी कितना है आठ, ये रहा, एक ब्याज मिलता है इस रेट पर, एक रुपये ब्याज मिलता है, तो कितना हो जाएगा नौ रुपये अमाउंट। तीन वर्ष हैं तो तीन बार इसको लिख दो, ये ये भी तीन बार लिख दो, ठीक है। इसका मल्टीप्लाई करोगे आठ का क्यूब कितना आता है पाँच सौ बारह, और नौ का क्यूब कितना आएगा सात सौ उनतीस, तो मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ सात सौ उनतीस, ठीक है, सेवन टू नाइन, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन में क्या दिया है कि ये पाँच सौ बारह ना हो कि क्या है चौरासी सौ है, ठीक है, ये पाँच सौ बारह ना हो के कितना है चौरासी सौ है। तो यहाँ पे हम किसका मल्टीप्लाई, इसका पाँच सौ बारह का मल्टीपल तो है नहीं ये, ठीक है, तो इसमें हम किसका मल्टीप्लाई करेंगे चौरासी सौ बटे पाँच सौ बारह का, है ना, चौरासी सौ बटे पाँच सौ बारह का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको यहाँ पे मिल जाएगा कितना चौरासी सौ। अगर पाँच सौ बारह में चौरासी सौ बटे पाँच सौ बारह का मल्टीप्लाई कर दो तो मिल जाएगा चौरासी सौ। तो जितने का मल्टीप्लाई यहाँ किए हो उतने का मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पर, ठीक है, चौरासी सौ बटे पाँच सौ बारह यहाँ पे भी कर दो। तो अगले पेज में कर लेते हैं।
चौरासी सौ बटे पाँच सौ बारह इंटू सात सौ उनतीस, ठीक है। इसको काट दो तो क्या करें, इसको आठ से काटोगे तो कितना जाएगा, आठ आठ छः अड़तालीस और आठ चौको बत्तीस, यहाँ पे कितना जाएगा, आठ एकम आठ, आठ पंचे चालीस, यहाँ भागने जाए शून्य, फिर आठ पंचे चालीस, फिर जीरो, दस सौ पचास हो गया। अब इसको काट दो किससे, दो से काट दो तो यहाँ पे बत्तीस आ जाएगा, यहाँ कितना जाएगा, दो पंचे दस और दो दूनी चार, दो दूनी चार और दो पंचे दस, पाँच सौ पच्चीस आ जाएगा। <clears throat> यानी कि हमारा कितना आ गया, पाँच सौ पच्चीस गुणे सात सौ उनतीस बटे बत्तीस आ गया, है ना। पाँच सौ पच्चीस गुणे सात सौ उनतीस बटे कितना आ गया, बत्तीस, ठीक है। तो इसको आप मल्टीप्लाई कर लो, तो मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई करके भाग करने में कितना आ जाएगा, ग्यारह हज़ार नौ सौ साठ दशमलव एक छः आ जाएगा, ठीक है। गुणा कर लेना, वीडियो क्या है लंबी हो जाती है गुणा करने में वगैरह करने में, तो आपको समझ में आना चाहिए मेथड, ये उद्देश्य है, गुणा भाग तो आपसे बनता ही है। ग्यारह हज़ार नौ सौ साठ दशमलव सोलह ये हमारा क्या आ गया अमाउंट, ठीक है। प्रिंसिपल हमको गिवन है कितना, आठ हज़ार चार सौ, आठ हज़ार चार सौ दशमलव जीरो जीरो कर लो इसको। अमाउंट में प्रिंसिपल घटा दो तो क्या जाएगी, ब्याज, वही हमको निकालना है। तो ये हो जाएगी सिक्स वन, यहाँ से घटा रहे हैं, ठीक है, जीरो दशमलव लगा के जीरो सिक्स, नौ में से चार जाएंगी तो पाँच, और फिर यहाँ पे कितना जाएगा, ग्यारह में आठ जाएंगी तीन, तीन पाँच छः जीरो दशमलव सोलह, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन पाँच छः जीरो दशमलव सोलह ये, ठीक है, option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, पंद्रह परसेंट वार्षिक दर से तीन वर्ष की अवधि के लिए आर आर एस आठ हज़ार की राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, ठीक है। तो जो गिवन है लिख लेते हैं, जो रेट है हमारा, रेट गिवन है पंद्रह प्रतिशत है ना, इसका फ्रैक्शन कितना होगा, तीन बटे बीस, ठीक है। कैसे करना है, पंद्रह बटे सौ किया, पाँच तीन पंद्रह, बीस पंचे सौ, ठीक है, तीन बटे बीस इस तरह से, तीन बटे बीस हो गया। आर पी कितना दिया है, आठ हज़ार, और टाइम कितना दिया है, तीन वर्ष, जो एन है वो दिया है तीन ईयर, ठीक है। तो सिंपल सा फॉर्मूले की तरफ आप बिल्कुल मूव नहीं करेंगे, ठीक है ना। पी लिखो यहाँ पर, यहाँ पे ए लिखो, एक जो हमारा प्रिंसिपल है वो कितना मान लेते हैं हम, बीस रुपये, और इस पर ब्याज मिलता है कितना, पंद्रह परसेंट यानी कि तीन, तो ये हो गया बीस, तो तीन रुपये ब्याज मिला तो अमाउंट कितना हो जाएगा तेईस, तीन बार से इसलिए इसको लिख लो तीन बार, ठीक है। अब ये बीस का क्यूब कितना होता है, तो बीस का क्यूब दो दूनी चार दूनी आठ हज़ार, ठीक है। तेईस का क्यूब करोगे तो कितना आता है, बारह हज़ार एक सौ सड़सठ, है ना, करके देख लेना। यहाँ मैं कहाँ पे लिख दूँ इसको, बारह हज़ार एक सौ सड़सठ, बारह हज़ार एक सौ सड़सठ लिख देते हैं यहाँ पे, फिर ठीक है बारह हज़ार एक सौ सड़सठ, ठीक है। हम्म। तो जो हमारा प्रिंसिपल है ना वो आठ हज़ार है, ठीक है। क्वेश्चन में भी क्या दिया है, आठ हज़ार, तो ये तो अच्छी बात हो गई, सरल हो गया क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे भी देखो प्रिंसिपल कितना है आठ हज़ार, और यहाँ पे भी प्रिंसिपल कितना है आठ हज़ार क्वेश्चन में, यानी कि इसमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किसका, एक का, मल्टीप्लाई एक, एक का आठ हज़ार में मल्टीप्लाई करोगे तो आठ हज़ार आ जाएगा। तो जिसका मल्टीप्लाई यहाँ पे करना है उसी का मल्टीप्लाई करना है यहाँ अमाउंट में भी। तो बारह हज़ार एक सौ सड़सठ में मल्टीप्लाई कर दो एक का, तो अमाउंट कितना आ जाएगा बारह हज़ार एक सौ सड़सठ, बारह हज़ार एक सौ सड़सठ अमाउंट आ जाएगा, ठीक है। बारह हज़ार एक सौ सड़सठ आ गया अमाउंट और आठ हज़ार है प्रिंसिपल, तो अपन को चक्रवृद्धि ब्याज निकाल देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं रब कर देता हूँ, बारह हज़ार एक सौ सड़सठ आ गया अपना क्या, ये अमाउंट है, और प्रिंसिपल कितना है आठ हज़ार है, तो माइनस कर दो। सी आई निकालने के लिए क्या करेंगे, ए माइनस पी, तो सात छः एक, बारह में आठ गई चार, चार हज़ार एक सौ सड़सठ, option number C right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आठ, आठ प्रतिशत प्रति वार्षिक की दर से दो वर्ष की अवधि के लिए आर एस पाँच हज़ार की राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, ठीक है। तो हमने क्वेश्चन समझ लिया, आज आठ आर कितना है आठ प्रतिशत, यानी कि आठ प्रतिशत का मतलब क्या होता है, आठ प्रतिशत का मतलब होता है दो बटे पच्चीस, यही ना, आठ बटे सौ करेंगे तो चार दूनी आठ और पच्चीस चौको सौ, यानी कि दो बटे पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। यानी कि जो हमारा रेट हो जाएगा वो हो जाएगा दो बटे पच्चीस। फिर टाइम कितना दिया है, एन बराबर दिया है टू ईयर, टू ईयर, और पी प्रिंसिपल कितना है पाँच हज़ार, ठीक है, इतना गिवन है, तो ठीक है।
पिछले क्वेश्चन जैसे जैसे पिछले सॉल्व किए हैं, यहाँ पे लिखो पी, यहाँ पे लिखो ए। दो वर्ष के लिए निकालना तो एक वर्ष के लिए प्रिंसिपल हमने मान लिया पच्चीस, ये ब्याज मिलती है दो रुपये, आठ परसेंट की दर से दो रुपये ब्याज मिलती है, तो ये हो जाएगी सत्ताईस। फिर दूसरे वर्ष के लिए भी पच्चीस पे क्या मिलेगी, सत्ताईस ब्याज, ठीक है। पच्चीस पच्चीस कितना हो गया, छः सौ पच्चीस, और इसका मल्टीप्लाई सत्ताईस सत्ताईस कितना हो गया, सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस हो गया, ठीक है। अब जो क्वेश्चन में गिवन है ना, ये प्रिंसिपल हमारा है मानने वाला, और क्वेश्चन में हमारा गिवन है प्रिंसिपल पाँच हज़ार, ठीक है। ये जो हमारा प्रिंसिपल है पाँच हज़ार, ये क्वेश्चन में गिवन है। तो <clears throat> ये जो ओरिजिनल प्रिंसिपल है, ये इसका मल्टीपल ऑफ एट है, मतलब अगर मैं छः सौ पच्चीस में आठ का मल्टीप्लाई कर दूं तो कितना आ जाएगा, पाँच हज़ार आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं आठ का मल्टीप्लाई कर दूं तो पाँच हज़ार आ जाएगा। तो जिसका मल्टीप्लाई यहाँ पे किए हो उसी का मल्टीप्लाई यहाँ पे भी करना है, मतलब सात सौ उनतीस में आठ का मल्टीप्लाई कर दो तो क्या आ जाएगा आपका अमाउंट आ जाएगा, ठीक है। चलिए देख ली कर लेते हैं, आठ नाम बहत्तर, तो इसको मैं <clears throat> नेक्स्ट पेज में कर लेता हूँ। अपन को पता तो चल गया है ना, जो हमारा अमाउंट जो ये प्रिंसिपल था ये मल्टीपल ऑफ एट है, original principal multiple of eight है इसका, तो जो अमाउंट होगा, ओरिजिनल अमाउंट होगा, वो भी इस अमाउंट का मल्टीपल ऑफ एट होगा, यानी कि सात सौ उनतीस गुणे आठ निकाल लो, तो सात सौ उनतीस गुणे आठ निकाल लो आप, आठ नाम बहत्तर दो सात, आठ दूनी सोलह चार बीस तीन तेईस दो, फिर दो आठ नाम बहत्तर और दो चौहत्तर है ना, सात हज़ार चार सौ कितना आ गया बत्तीस, आठ नाम बहत्तर सात, आठ दूनी सोलह चार बीस तीन तेईस दो, आठ और आठ सत्ते छप्पन संतावन फिफ्टी एट आएगा ना, फिफ्टी एट आ जाएगा, पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस आ जाएगा। ये है ए, और जो प्रिंसिपल है वो कितना है हमारा पाँच हज़ार है, ठीक है। तो चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है तो ए माइनस पी कर दो तो कितना आ जाएगा, ए माइनस पी कर दोगे तो आ जाएगा यहाँ पे दो, यहाँ तीन, यहाँ आठ, और पाँच में पाँच ही कुछ नहीं, यानी कि आठ सौ बत्तीस। आठ सौ बत्तीस इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक हज़ार का पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से, ये तीन वर्ष के लिए है, ठीक है, थ्री ईयर के लिए है, मिसप्रिंट है यार ये क्वेश्चन, ठीक है। <clears throat> मैं आपको बता देता हूँ इसमें क्या है। जो प्रिंसिपल है हमारा वो है एक हज़ार रुपये, रेट कितना है पाँच प्रतिशत रुपये, पाँच प्रतिशत है, यानी कि इसको फ्रैक्शन कितना हो जाएगा एक बटे बीस। <clears throat> और टाइम कितना है, टाइम दिया है थ्री ईयर, ठीक है।
थ्री ईयर गिवन है। हमको इसमें फाइंड करना है अमाउंट, वार्षिक दे जो तीन वर्ष में जो दे, देना होगा अमाउंट वो कितना होगा ये निकालना है, ठीक है। तो <clears throat> अच्छी बात है, ब्याज नहीं निकालना पड़ेगा, इसमें अमाउंट निकाल दो, बस हो गया क्वेश्चन सॉल्व। क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पी लिखो, यहाँ पे ए लिखो। पी कितना है बीस, ब्याज जोड़ दो इक्कीस हो जाएगा। कितने साल के लिए, तीन, तो तीन बार बीस और ये तीन बार इक्कीस, ठीक है। ये कितना आ जाएगा आठ हज़ार, और ये कितना आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा बानबे इकसठ, है ना। जो <clears throat> इक्कीस का क्यूब क्या होता है, इक्कीस का क्यूब हो जाएगा बानबे इकसठ, ठीक है। तो <clears throat> क्वेश्चन में जो दिया हुआ अमाउंट है वो आठ हज़ार ना होके कितना है, एक हज़ार है। कितना है, एक हज़ार। सिंपली अब आठ हज़ार में किसका मल्टीप्लाई कर दें कि एक हज़ार आ जाएगा, तो आठ हज़ार में एक हज़ार, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि अच्छे से दिखे, ठीक है। एक हज़ार बटे आठ हज़ार का मल्टीप्लाई कर दो, एक हज़ार बटे आठ हज़ार का मल्टीप्लाई कर दोगे तो एक हज़ार आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो जितने का मल्टीप्लाई यहाँ किए हो उतने का मल्टीप्लाई यहाँ भी करना पड़ेगा, यानी कि एक हज़ार बटे आठ हज़ार का मल्टीप्लाई यहाँ पे भी करना है, ठीक है। तो अपन को सिंपली अमाउंट निकालना है, तो अपना अमाउंट कितना हो जाएगा, एक हज़ार बटे आठ हज़ार और गुणे में बानवे इकसठ। तो कर लेते हैं इसको, कितना, एक हज़ार बटे में आठ हज़ार और गुणे में बानवे इकसठ, ठीक है। तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल कर दो सबसे पहले, ये तीन, ये जीरो से ये तीन जीरो, आठ का इसमें भाग लगा दो, आठ एक कम आठ, कितना बारह बचा, तो आठ एक कम आठ, चार बचा, आठ पंचे चालीस, छः बचा साठ हो गया, तो आठ सत्ते छप्पन, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे कोई दशमलव में तो दिया नहीं है, तो आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। ग्यारह सौ सत्तावन यानी कि option number three C right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जो वो अपने निवेश राशि के एवज में एक स्कूटर खरीदने के लिए आठ हज़ार उधार लेता है, यदि चक्रवृद्धि ब्याज की दर दस प्रतिशत और ब्याज अर्धवार्षिक देय है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ब्याज जो है वो अर्धवार्षिक है ना, तो क्वेश्चन थोड़ा सा ट्विस्ट आ गया इसमें। प्रिंसिपल कितना है, आठ हज़ार है, ठीक है।
फिर रेट कितना है, दस परसेंट है। तो क्या होता है अर्धवार्षिक में क्या करते हैं, दर का आधा, दर का आधा कर देते हैं। इसको लिख लेना आप, याद कर लेना, दर का आधा समय का दुगना, ठीक है। अगर चक्रवृद्धि ब्याज की गणना अर्धवार्षिक हो, अगर चक्रवृद्धि ब्याज की गणना अर्धवार्षिक हो तो दर का आधा और समय का दुगना कर देते हैं, ठीक है। इसी कॉन्सेप्ट पे अपन चलेंगे, ठीक है। इसको लिख लेना, दर का आधा समय का दुगना कब हो जाता है, जब चक्रवृद्धि ब्याज की गणना कितनी हो, अर्धवार्षिक हो। तो देखो इसकी चक्र दर कितनी है, दस परसेंट, आधा कर दोगे तो कितनी हो जाएगी, पाँच परसेंट, पाँच प्रतिशत। और इसको फ्रैक्शन में क्या लिख सकते हैं, एक बटे बीस, ठीक है। फिर जो समय है वो था डेढ़ साल, तो समय का दुगना करना है, तो टाइम का दुगना, डेढ़ का दुगना होता है तीन, तीन ईयर हो जाएगा, ठीक है। सिंपल सा, बस इतना कर लिए तो मान लो क्वेश्चन हो गया। अब यहाँ पे क्या करना है, पी लिखना है, वही ए लिखना है, ये बीस क्या हो जाएगा इसका प्रिंसिपल, एक रुपये ब्याज मिलता है तो इक्कीस हो जाएगा अमाउंट, कितने, तीन साल के लिए, तो बीस भी तीन बार आएगा, इक्कीस भी तीन बार आएगा, ठीक है। ये हो गया कितना, आठ हज़ार, और ये कितना हो जाएगा, बानबे इकसठ, ठीक है। अब तो याद हो गया होगा सबको। फिर अब जो यहाँ पर जो प्रिंसिपल है, ये प्रिंसिपल, इसकी ओरिजिनल वैल्यू कितनी है, तो इसकी ओरिजिनल वैल्यू है आठ हज़ार, ठीक है। यानी कि इसमें किसका किसका मल्टीप्लाई करना पड़ा, एक का। तो इसके अमाउंट के लिए, अमाउंट के लिए भी जो ये अमाउंट है इस, इसमें अपन किसका मल्टीप्लाई करेंगे, एक का। तो बानबे इकसठ में अगर एक का मल्टीप्लाई करोगे करोगे तो कितना जाएगा, बानबे इकसठ आ जाएगा। ये आ गया बानबे इकसठ, जो कि अमाउंट है, मतलब हमको यही याद करना था क्या, बानबे इकसठ amount. Option number B right answer हो जाएगा, ठीक है। इसमें निकालना था कि डेढ़ साल बाद कितने देने हैं, तो अमाउंट निकालना था। आगे है बानबे इकसठ, जो कि लगभग बराबर किसके, बानबे सौ के, तो option number B right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसी राशि का चक्रवृद्धि ब्याज एक निश्चित दर पर छः वर्षों में दुगना हो जाता है, ठीक है। क्या होता है कि <clears throat> ये जो प्रिंसिपल है, यहाँ पे ये मैं यहाँ पे प्रिंसिपल लिखता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ अमाउंट, ठीक है। इसमें रिलेशन बताया गया है कि प्रिंसिपल छः वर्षों में दुगना हो जा रहा है, मतलब कि यहाँ पर एक था प्रिंसिपल, यहाँ पे दो हो गया, और टाइम कितना ले लिया, छः वर्ष, ठीक है। छः वर्ष में क्या हो रहा है, दो गुना। <clears throat> तो अपन को ये बताना कि सोलह गुना कब हो जाएगा, सोलह गुना कब हो जाएगा। तो छः वर्ष में हुआ दुगना, अगले छः वर्ष में कितना हो जाएगा, अगले छः वर्ष में हो जाएगा कितना, चार गुना। अगले छः वर्ष में कितना हो जाएगा, आठ गुना, ठीक है। और अगले छः वर्ष में कितना हो जाएगा, सोलह गुना। जस्ट डबल बढ़ता चलता है, है ना। मतलब कि <clears throat> पहले छः वर्ष में अगर दो गुना था तो अगले छः वर्ष में हो जाएगा कितना, चार गुना। अगले छः वर्ष में कितना, आठ गुना। तो अगले छः वर्ष में कितना, सोलह गुना। चक्रवृद्धि ब्याज में जो होता है, जो दुगना होता है, है ना, मतलब कि जो धन है वो मल्टीपल बढ़ता है। जैसे कि छः वर्ष में था दो गुना, तो अगले छः वर्ष में हो जाएगा वो चार गुना, फिर अगले वर्ष में हो जाएगा वो अगले छः वर्ष में आठ, और अगले छः वर्ष में सोलह। तो इस कॉन्सेप्ट को ध्यान में रख लेना। आपको यूट्यूब के अंदर इतनी सारी ट्रिक्स मिल जाएंगी इसकी, तो ढेर सारी, ठीक है। लेकिन ट्रिक क्या है, ट्रिक उतनी ही याद याद रखनी चाहिए जितनी कि माइंड में आ सकें। बाकी जितना कॉन्सेप्ट हो सके, तो कॉन्सेप्ट कभी नहीं भूलता, ट्रिक्स भूल जाएगी लेकिन कॉन्सेप्ट कभी नहीं भूलेगा। तो इसको अपन को क्या करना है, कॉन्सेप्ट से कि जो चक्रवृद्धि ब्याज है बिल्कुल मल्टीपल बढ़ता है। जिस तरह से यहाँ देखो क्या किया उसने, छः वर्ष में दो बढ़ा, इसको ऐसे लिख लो ना, छः वर्ष में हुआ वो दो गुना, ठीक है, मल्टीपल ऑफ टू। अगले छः वर्ष में कितना होगा, दो का दो दुगना हो रहा था तो दो का दो गुना चार गुना हो जाएगा। फिर अगले छः में चार का दोगुना यानी कि आठ गुना हो जाएगा, और अगले छः में आठ का दोगुना यानी कि सोलह हो जाएगा। तो इस तरह के जितने भी क्वेश्चन आए आपको इस तरीके से करना है, ठीक है। अब कोई भी सूत्र या फॉर्मूला लगा के नहीं करेंगे। तो देख लो साल कितने हो गए, छः साल, छः साल, छः साल, छः साल, छः चौको चौबीस वर्ष, ठीक है। आंसर हो जाएगा अपना क्या हो जाएगा, चौबीस वर्ष, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो अब अब मेरे को समझाने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए क्वेश्चन नंबर बारह में। क्वेश्चन नंबर बारह में देखो क्या बोलता है, पंद्रह वर्ष में होता है दुगना, तो अगले पंद्रह वर्ष में कितना होगा, चार गुना। निकालना कितना है, आठ गुना, तो अगले पंद्रह वर्ष में हो जाएगा आठ गुना। मतलब जस्ट ये मल्टीपल बढ़ता है, ठीक है। पंद्रह वर्ष में अगर दुगना है तो अगले पंद्रह में होगा चार, और अगले और फिर अगले पंद्रह में होगा आठ। तो इस तरह से साल कितने हो गए, पंद्रह पंद्रह पंद्रह, यानी कि पंद्रह ती पैंतालीस वर्ष। Option number B will be right answer. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तीन वर्षों में होता है कितना, तीन गुना, ठीक है। तीन वर्षों में तीन गुना होता है, तो अगले तीन वर्ष में कितना हो जाएगा, तीन का तीन गुना यानी कि नौ गुना, ठीक है। तो हमको निकालना क्या था, नौ गुना, तो नौ गुना कितने साल में हो रहा, तीन धन तीन यानी कि छः वर्ष में। तो मल्टीपल याद रखना, बस तीन तीन वर्ष में तीन गुना हो रहा है ना, तो अगले तीन वर्ष में इसका तीन गुना हो जाएगा, इस तीन का तीन गुना यानी कि नौ गुना हो जाएगा, ठीक है ना। तो आंसर क्या आ गया, छः वर्ष।
ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया? Option number B will be right answer. Next question है, किसी उधार ली हुई राशि को पाँच प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से आठ सौ बयासी के दो वार्षिक किस्तों में चुकाया जाता है तो उधार ली हुई राशि क्या थी? ठीक है, तो इसको सिंपली अपन को क्या करना है, दो किस्तों में चुकाना है ना। तो सबसे पहले तो इसको देख लो, चक्रवृद्धि ब्याज की जो ब्याज दर है वो है पाँच प्रतिशत। तो इसको अगर मैं फ्रैक्शन बदलूंगा तो क्या आएगा, एक बटे बीस, यानी कि इसका प्रिंसिपल बीस हुआ और अमाउंट कितना हो गया, इक्कीस। ठीक है, तो इसमें क्या करना है अपन को, या फिर ऐसे कर सकते हो आप कि दो किस्तें लिखो या फिर लिख दो one plus R upon hundred, है ना, इस तरह से, और प्लस आठ सौ बयासी बटे one plus R upon hundred का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है किस्त का। ठीक है, इससे भी कर सकते हो, टाइम दोनों में कम लगेगा, लेकिन इसको आर वन प्लस आर बटे हंड्रेड नहीं लिखना है। ठीक है, क्योंकि इसको सॉल्व करोगे, यहाँ पे रखो, मान लो यहाँ पे पाँच रखा, फिर पाँच से बीस को काटा, फिर इक्कीस बटे बीस, तो जो <clears throat> मैंने अभी निकाल के बताया ना कि जो अपना फ्रैक्शन से आया एक बटे बीस आया, ठीक है, यहाँ पे प्रिंसिपल बीस, ये इक्कीस, तो अमाउंट बटे प्रिंसिपल यानी कि इक्कीस बटे बीस को आपको डायरेक्ट वहाँ पे पुट करना है। ठीक है, ताकि जल्दी से जल्दी टाइम बच सके हमारा। तो दो किस्तें हैं, तो पहली है आठ सौ बयासी बटे में क्या लिखना है, अमाउंट बटे प्रिंसिपल, तो इक्कीस बटे बीस, दो तीन बार करोगे याद हो जाएगा, प्लस आठ सौ बयासी बटे इक्कीस बटे बीस का स्क्वायर। ठीक है, बन जाएगा इतना। तो अब इसका इस, ये जो बटे का बीस है ये इधर पे चला जाएगा ऊपर, ये जो बटे का बीस का स्क्वायर यानी कि चार सौ ये ऊपर चला जाएगा। तो इसको कर लेते हैं अपन लोग, आठ सौ बयासी बटे में इक्कीस ऊपर चला जाएगा बीस, ठीक है, प्लस आठ सौ बयासी इंटू में कितना चला जाएगा चार सौ, क्योंकि स्क्वायर था ना, और यहाँ पे चार सौ इकतालीस आ जाएगा, स्क्वायर था है ना, क्योंकि यहाँ पे ब्याज का ब्याज लग रहा है ना, इसलिए। चलो काट लो, इक्कीस चौको चौरासी और बचा कितना चार, तो इक्कीस दूनी बयालीस, बयालीस आ गया, और बयालीस गुणे बीस करोगे तो दो दूनी चार, दो चौको आठ, आठ सौ चालीस आ जाएगा इधर, प्लस <clears throat> यहाँ पे काटो इसको, ये इक्कीस और ये कितना आ जाएगा, इस जस्ट मल्टीपल ऑफ टू है ना, दो एक कम दो, दो चौको आठ, दो चौको आठ, तो ये दो आ जाएगा, तो चार सौ गुणे दो सौ कितना हो जाएगा आठ सौ, यानी कि जो हमारा टोटल उधार ली हुई राशि है वो है आठ सौ चालीस धन आठ सौ, यानी कि सोलह सौ चालीस। Option number दूसरा, ठीक है। तो किस्त वालों को इस तरह से आप समझ लेना, जितने भी किस्तों वाले क्वेश्चन है इसी तरह से सॉल्व होंगे। अब इसमें देखो ये फर्स्ट ईयर था, ये सेकंड ईयर था, तीसरा ईयर होता तो क्यूब कर देते, है ना। तो आपको यहाँ पे one plus one R upon hundred वाले मेथड से बिल्कुल नहीं करना, अमाउंट बटे प्रिंसिपल, जो अपन रेट से निकालते हैं अमाउंट और प्रिंसिपल, उसमें अमाउंट बटे प्रिंसिपल लिखना है यहाँ पे डायरेक्ट, ठीक है। जितना जल्दी कर सकोगे उतना सही होगा, ठीक है, मतलब उतना आपके लिए ठीक रहेगा। टाइम टेकन, ये टाइम टेकन क्वेश्चन है तो इसमें टाइम बचा सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चालीस हज़ार निवेश कर एक फैक्ट्री लगाता है कौन? जैक। पहले तीन क्रमिक वर्षों में उसका लाभ क्रमशः पाँच प्रतिशत, दस परसेंट और पंद्रह परसेंट है। तो यदि प्रत्येक वर्ष का लाभ उसके पिछले वर्ष की पूंजी पर आधारित है तो उसका कुल लाभ ज्ञात करें। तो दो तरीके हैं करने को, एक तो सी आई वाले फॉर्म फॉर्मूले से कर लो कि चालीस हज़ार रुपये इसका पी हो गया, वन प्लस पाँच बटे सौ, फिर एक बार क्या वन प्लस दस बटे सौ अगले वर्ष के लिए, फिर वन प्लस पंद्रह बटे सौ ये तीसरे वर्ष के लिए, और माइनस वन होता है ना। तो इस तरह से निकाल सकते हो, ठीक है। लेकिन ये थोड़ा सा ज़्यादा लेंदी लगता है ना और याद भी नहीं रहेगा। तो अपन को क्या करना है, सिंपल सा कुछ नहीं करना, चालीस हज़ार का पाँच परसेंट एक बार लाभ हो रहा है तो चालीस हज़ार का पाँच परसेंट निकाल लो। इस तरह से दो जीरो से दो जीरो काटो, पाँच को बीस, यानी कि कितना आ गया दो हज़ार, ठीक है। ये आ गया कितना दो हज़ार, यानी कि यहाँ पे हमारा जो पैसा है वो कितना हो गया बयालीस हज़ार। पहले साल में कितना हो गया बयालीस हज़ार हो गया। फिर कितना बोलता है दस परसेंट, ठीक है, अगले बार अगले साल होता है दस परसेंट का फ़ायदा, तो ये दो जीरो से दो जीरो काटो, कितना हो गया बयालीस सौ, है ना, ये हो गया बयालीस सौ। तो हमारा पैसा हो गया था बयालीस हज़ार, बयालीस सौ और आ गया, तो बयालीस हज़ार धन बयालीस सौ, ये हो गया जीरो जीरो दो चार दो छः और चार, छियालीस हज़ार दो सौ हो गया, ठीक है, छियालीस हज़ार दो सौ। तो छियालीस हज़ार दो सौ में अभी पंद्रह परसेंट और लाभ मिलेगा तीसरे वर्ष, तो इसको मैं मिटा देता हूँ। अब छियालीस हज़ार दो सौ का निकालने के लिए जगह चाहिए, छियालीस हज़ार दो सौ का निकाल दो पंद्रह परसेंट, ठीक है, ये दो जीरो से दो जीरो फिर कैंसिल, तो कितना जाएगा पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह छक्का नब्बे, तीन तिरानबे नौ, पंद्रह चौको साठ और नौ सिक्सटी नाइन, छः नौ नौ तीन जीरो। तो <clears throat> इसको जोड़ दो किसमें, छियालीस हज़ार दो सौ में, छियालीस हज़ार दो सौ में ऐड कर दो, तो कितना जाएगा जीरो थ्री नौ दो ग्यारह की एक हासिल की एक, छः छः बारह एक तेरह की तीन हासिल एक चार एक पाँच, तिरपन हज़ार एक सौ तीस। तो जो टोटल हमारा अमाउंट है ना तीनों साल के बाद का अमाउंट, वो कितना है तिरपन हज़ार एक सौ तीस। पूछा है लाभ कितना हुआ, तो हमारे जो पैसे हमने लगाए थे उनको माइनस कर दो, चालीस हज़ार रुपये लगाए थे, कितना जाएगा कितना जाएगा ये? ज़ीरो थ्री वन थ्री और पाँच में से चार जाएगी तो एक, यानी कि तेरह हज़ार एक सौ तीस रुपये जो है हमारा लाभ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। जो पहले मेथड बताया था उससे भी कर लोगे, लेकिन उसके लिए थोड़ा याद रखना पड़ेगा। और ये तो अपन को सिंपल सा मालूम ना कि इसका पाँच परसेंट पहले साल के लिए, फिर और ऐड कर लो क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज है, फिर दस परसेंट उसको ऐड कर लो, पंद्रह परसेंट उसको ऐड कर लो, सबको ऐड करने के बाद जो आएगा वो है अमाउंट, और जो शुरू में लगाया था वो है प्रिंसिपल। अमाउंट में से प्रिंसिपल घटा दो तो वही लाभ यानी कि ब्याज निकल आती है। तो option number B right answer बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कम से कम कितने वर्षों में कोई राशि बीस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दुगने से ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। तो हमको दिया है इसका रेट यानी कि आर कितना दिया है, बीस परसेंट। बीस परसेंट का मतलब कितना होता है, बीस पंचे एक बटे पाँच, है ना। यानी कि हमारा जो प्रिंसिपल है वो है पाँच, अमाउंट है कितना, छः, ठीक है। तो हमको ये बताना है कि <clears throat> कम से कम कितने वर्षों में वो अपने दुगने से ज़्यादा हो जाएगी राशि, यानी कि प्रिंसिपल अपने दुगने से ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो पहले साल देखो, पहले साल अगर ये पाँच है तो पाँच दूनी दस, तो दस से कम है, अभी तो दुगना ही नहीं पहुंचा, तो एक साल और पहुंचते हैं। अब कितना हो गया ये, अब ये हो गया पचम पच्चीस, तो ये कितना हो गया छाई छाई छत्तीस, लेकिन इसका दोगुना पच्चीस दूनी पचास होता है, तो अभी भी नहीं पहुंचे अपन, ठीक है। इस तरह से बढ़ते जाओ, अभी समझा रहा हूँ इसलिए टाइम लगता है, आप एग्ज़ाम में तो अगर आपको समझ में आ गया तो झट से कर जाओगे। पाँच पाँच तीसरे साल गए तो पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, और छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह, तो एक सौ पच्चीस दूनी दो सौ पचास, है ना, ये दो सौ पचास हो गया ये इधर, पचम पच्चीस इसका डबल होगा दो सौ पचास, लेकिन छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह, तो अभी भी देखो डबल नहीं आया और हमको दुगने से ज़्यादा चाहिए, है ना। तो चलो तीन साल हो गए, चौथी साल चलो तो चार साल हो गए, तो यहाँ पे भी छः आएगा, <clears throat> ठीक है। अब पाँच की घाते चार यानी कि पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस होता है, ठीक है, और छः की घाते चार तो छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह, और <clears throat> उसमें छः का गुणा करोगे तो आ जाएगा बारह सौ छियानवे, ये आएगा बारह सौ छियानवे। छः सौ पच्चीस में दो का गुणा करोगे तो कितना आएगा बारह सौ पचास। तो देखो छः सौ पच्चीस के जस्ट डबल से ज़्यादा है ना, बारह सौ पचास होता है इसका डबल, तो इससे ये ज़्यादा है, यानी कि हमको प्रिंसिपल के दुगने से ज़्यादा करने में कितने साल लग गए, आप गिन लीजिए।
एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल। समझ में आ गया ना? आपको डायरेक्ट एग्जाम में कैसे करना है, आपने सीधे से बीस प्रतिशत देखा, बीस प्रतिशत देखा यानी कि आपको समझ में आ गया ये एक बटे पाँच है। यहाँ पर आपने प्रिंसिपल लिखा, अमाउंट लिखा, पाँच लिखो, यहाँ पे छः आएगा, ठीक है, क्योंकि ये ब्याज जुड़ते जाएगा। पाँच में छः देखा, डबल आ, डबल नहीं आ रहा, पाँच लिखा पच्चीस हो गया, यहाँ पे छः लिखो, छः छः छत्तीस, पच्चीस दूनी पचास होता, अभी भी नहीं आया। फिर पाँच लिखो, फिर क्या करोगे, यहाँ छः लिखोगे, पाँच के क्यूब देखा एक सौ पच्चीस, छः का क्यूब दो सौ सोलह, तो दो सौ पचास होता है, इसका डबल एक सौ पच्चीस का नहीं पहुँच रहे। फिर पाँच गए, फिर छः गए, तो पच-, पाँच की घाते चार तो अपन को पता होता है छः सौ पच्चीस होता है, छः का फोर ना पता होगा तो छः सीधे सीधे क्या करना, दो सौ सोलह में छः का गुणा कर लेना, तो कितना आएगा बारह सौ छियानबे, ठीक है, बारह सौ छियानबे आएगा। अब इसमें दो का मल्टीप्लाई करके देखना तो छः सौ पच्चीस दूनी बारह सौ पचास होता है, तो ये बारह सौ पचास से ज़्यादा है ना, तो दोगुने से ज़्यादा ही तो फाइंड करना था, बस यहीं रुक जाना। तो क्या हो जाएगा अपना, फिर साल गिन लेना, एक दो तीन चार साल, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, चार साल, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो वर्षों के लिए पाँच प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार ली हुई आर एस दस सौ पच्चीस राशि के लिए वार्षिक देय राशि क्या होगी। ये जो वार्षिक देय राशि है ये किस्त पूछ रहा है, ठीक है। तो किस्त के लिए मैंने आपको बताया था कि कौन से फॉर्मूले का यूज करना है, सिंपल सा दो किस्त में डिवाइड कर लो, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये देखो कि रेट कितना दिया है, पाँच प्रतिशत यानी कि पाँच बटे सौ, एक बटे बीस होगा फ्रैक्शनल वैल्यू, तो पी कितना होगा बीस और ए कितना होगा इक्कीस। तो इसका इक्कीस बटे बीस का यूज करना है, मैंने आपको बताया था, ठीक है। <clears throat> सिंपल सा यहाँ पर लिख दो पी कितना हो गया बीस और ए कितना हो गया इक्कीस, ठीक है। अब जो हमारी किस्त है वो क्या है, एक्स बटे इक्कीस, अमाउंट बटे क्या करना है, दो किस्तों में बांटना है, दो साल में दो किस्तें लगेंगी वो बराबर, तो एक किस्त हो गई एक्स, दूसरी भी किस्त हो गई एक्स, क्योंकि बराबर होती हैं। बटे में लिखना इक्कीस बटे बीस, यानी कि इसके बटे में लिखेंगे इक्कीस बटे बीस, तो ये बीस कहाँ चला जाएगा ऊपर मल्टीप्लाई में, तो सिंपल सा पहले से ही लिख दें, यहाँ पर आएगा बीस और यहाँ पे आएगा इक्कीस, ठीक है। यहाँ पर क्या आता है दूसरी किस्त में, तो इक्कीस बटे बीस का स्क्वायर है ना, और इक्कीस का स्क्वायर होता है फोर फोर वन और बीस का होता है चार सौ, तो ये जो चार सौ है ये चला जाएगा, ये जो चार सौ है ये चला जाएगा ऊपर और चार सौ इकतालीस रहेगा नीचे, तो पहले से ही कर लेते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं कितना, चार सौ इकतालीस, सॉरी यहाँ पर इक्कीस होगा ना, अमाउंट बटे प्रिंसिपल होता है तो अमाउंट तो नीचे आएगा, प्रिंसिपल नीचे वाला प्रिंसिपल ऊपर जाएगा बीस। यहाँ पर कितना आएगा चार सौ इकतालीस और यहाँ पर आएगा चार सौ बीस का स्क्वायर, ठीक है। तो <clears throat> जो कि ये जो किस्त है, पहली किस्त और दूसरी किस्त बांटना किस किसको था, तो दिया है क्वेश्चन में दस सौ पच्चीस को, तो इसका बराबर कितना हो जाएगा, दोनों किस्तों को जोड़ देखो, जोड़ दोगे तो दस सौ पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। अब इसका एलसीएम आ जाएगा हमारा चार सौ इकतालीस, ठीक है। इक्कीस का इक्कीस का चार सौ इकतालीस में भाग लगाओ तो कितना आएगा इक्कीस, और गुणा कर दो किसमें, बीस में, तो हो जाएगा इक्कीस दूनी बयालीस, यानी कि चार सौ बीस एक्स हो जाएगा यहाँ पर। फिर प्लस, यहाँ पे प्लस हो जाएगा, प्लस चार सौ इकतालीस में भाग देंगे तो एक आएगा और यहाँ हो जाएगा चार सौ एक्स, ठीक है, बराबर दस सौ पच्चीस, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब यहाँ पर देखो चार सौ बीस है, यहाँ पे चार सौ, तो ये टोटल कितना हो गया आठ सौ बीस, यानी कि ये हो गया आठ सौ बीस एक्स। ये यहाँ बटे में है तो यहाँ पर जाके का किसमें हो जाएगा मल्टीप्लाई में, यानी कि दस सौ पच्चीस गुणे चार सौ इकतालीस हो जाएगा, ठीक है, फोर फोर वन। तो मैं अगले पेज में कर लेता हूँ, आठ सौ बीस एक्स बराबर कितना है दस सौ पच्चीस गुणे फोर फोर वन, ठीक है। एक्स बराबर कितना आ जाएगा दस सौ पच्चीस, एक्स बराबर ये बटे में आ जाएगा, ये जो एक सौ बीस आठ सौ बीस है ना, ये इधर पे बटे में आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो दूसरा स्टेप लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, सिंपल सा मैं इसको यहाँ से मिटा देता हूँ आठ सौ बीस को, ठीक है। कितना जाएगा आठ सौ बीस आ जाएगा बटे में यहाँ पर, ठीक है। चलो काट दो, पाँच से पाँच एकम पाँच, पाँच छः तीस, पाँच को बीस, एक सौ चौंसठ आ गया। यहाँ पे पाँच दूनी दस और पचम पच्चीस, यानी कि दो सौ पाँच आ जाएगा, ठीक है, दो सौ पाँच, ये दो है। फिर अब दो सौ पाँच गुणे चार सौ इकतालीस करना है, क्या करना है दो सौ पाँच गुणे चार सौ इकतालीस करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा हमारा दो सौ पाँच गुणे चार सौ इकतालीस, नब्बे चार सौ पाँच, नब्बे चार सौ पाँच आ जाएगा। भाग कर देना एक सौ चौंसठ से, तो एक सौ चौंसठ से छः बार जाएगा क्या, छः चौको चौबीस, दो बचा, और छः छः छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस की आठ हासिल की तीन, और छः कम छः तीन, नौ सौ चौरासी हो रहा है, यहाँ पे नौ सौ चार है, छः नहीं जाएगा, कितने बार जाएगा पाँच बार, ठीक है। वैसे भी ऑप्शन में पाँच पाँच वाले ऑप्शन है, तो ये कितने बार जाएगा पाँच बार। फिर फिर से चला जाएगा कितने बार, यहाँ पर कितना बचा एक सौ पाँच को बीस और पाँच छः तीस, तीस दो बत्तीस और पाँच एकम पाँच, ठीक है। तो फिर से चला जाएगा कितने बार, पाँच बार, और फिर जाएगा एक बार, फिर दो पाँच, ठीक है। इस तरह से five five one two five, ठीक है। तो इसका इसमें भाग लगा लेना आप, तो कितना आ जाएगा पाँच पाँच एक दशमलव दो पाँच। ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, बी, ठीक है। तो <clears throat> आपको जो एग्ज़ाम में ये cgl लेवल है ना, ये cgl लेवल है आपके जो टेन, टेंथ बेस के, जैसे टेन प्लस टू हो गया, सी और mts हो गया, या फिर कोस्ट गार्ड और क्या बोलते हैं इसको, vyapam के जितने भी एग्ज़ाम हैं, तो उसमें इतने डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे कि आपको बिल्कुल आपने वैल्यू पुट करी वहीं पे कट के और आंसर आ जाएंगे, ठीक है। तो इतना हाई लेवल ये सब cgl का लेवल है ये, ठीक है। चलिए आज हमारा ये आखिरी क्वेश्चन है, ठीक है। किसी राशि का तीन वर्षों के लिए साधारण ब्याज 240 है और इसी राशि का दो वर्षों के लिए समान दर पर चक्रवृद्धि ब्याज दो सौ एक सौ सत्तर है, तो वार्षिक ब्याज की दर ज्ञात करो, ठीक है। तो मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपसे एक बात शेयर करना चाहता हूँ। आप ज़्यादातर ट्रिक की या छोटी-छोटी, जो यूट्यूब में बहुत ज़्यादा बाजार लगा है उसके पीछे ना भागें, कॉन्सेप्ट के पीछे भागें, ठीक है ना। कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन लगाओगे जल्दी लगेंगे और कभी भूलेंगे नहीं। जैसे इसमें दिया है कि तीन वर्षों के लिए साधारण ब्याज 240 है। साधारण ब्याज की क्वालिटी क्या होती है, जितना वो पहले महीने है उतने ही दूसरे महीने, जितने वो पहले साल है उतने ही दूसरे साल है, उतने ही तीसरे साल है। यानी कि सिंपल सा, ये तीन साल की 240 है ना, तीन वर्ष की 240 है। अगर इसमें मैं तीन से भाग कर दूं तो तीन बराबर भागों में बढ़ जाएगी, तीन अट्ठे चौबीस, यानी कि कितना आ गया अस्सी, ठीक है। यानी कि पहले साल के लिए अस्सी है, दूसरे साल के लिए अस्सी है, तीसरे साल के लिए भी अस्सी है। पता चल गया अपन को, ठीक है। तो अब क्या है कि इसी राशि का दो वर्षों के लिए समान दर पर दर पर चक्रवृद्धि ब्याज 170 है। तो दो वर्षों के लिए चक्र चक्रवृद्धि ब्याज क्या है, 170। जो चक्रवृद्धि ब्याज होती है ना, पहले साल के लिए वो सेम रहेगी किसके, साधारण ब्याज एसआई के जैसे, ठीक है। तो पहले साल के लिए क्या रहेगी, अस्सी ही रहेगी। दूसरे साल के लिए कितनी रहेगी, तो टोटल में से पहले साल की घटा दो तो जितनी आ जाए वो क्या हो जाएगी, अगले साल की हो जाएगी। तो ये आ जाएगी नब्बे, एक सौ सत्तर में अस्सी घटाओ कितने आ जाएगा, नब्बे, ठीक है। तो ये नब्बे है दूसरे साल की, अस्सी है पहले साल की, ठीक है। तो ये पहले साल और जो दूसरे साल का अंतर होता है वो क्या होता है, वो ब्याज का ब्याज होता है। मतलब इस अस्सी रुपये पे जो ब्याज मिली है वो इसमें ऐड है, है ना, तब ना अस्सी रुपये तो ब्याज हो गई जो नॉर्मल मूलधन पे मिलती है।
और जो दस रुपये मिली है, यानी कि ये नब्बे और अस्सी का डिफरेंस कितना है, वो है टेन, दस डिफरेंस है, इन दोनों का डिफरेंस है कितना, दस, ठीक है। तो दस रुपये ब्याज मिली है किस पे, अस्सी रुपये पे, बस इतना समझ गए, मतलब क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। दस रुपये ब्याज मिली है हमको किसमें, अस्सी रुपये में, तो इस तो ये किस, इसकी रेट निकालना है, क्या निकालना है इसमें, दर निकालना है। तो दस रुपये अस्सी, अस्सी रुपये में कितने मिले हैं, दस रुपये, गुणा कर दो सौ से तो दर निकल आएगी, ये जीरो से ये जीरो, और सौ, सौ बटे आठ, सौ बटे आठ कितना होता है, बारह दशमलव पाँच, यानी कि साढ़े बारह। चाहो तो काट सकते हो, ऐसे काट दिया करो, आठ, आठ एकम आठ बचा दो तो बीस हो गया, तो आठ दूनी सोलह बचा चार, आठ पंचे चालीस, बारह दशमलव पाँच, या इसी को हम क्या लिख सकते हैं, बारह सही एक बटे दो, ठीक है, बारह सही एक बटे दो। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है दोस्तों। तो आज ये Compound interest है, आपने देखा होगा कि सभी प्रकार के क्वेश्चन इसमें सम्मिलित हो चुके हैं, और आपको, आपको बस करना इतना है हमारे लिए कि जितने भी अपने भाई लोग तैयारी कर रहे हैं उनको, उन तक ये वीडियो पहुंचा देना, ताकि उनसे भी एग्ज़ाम में बन जाए, ठीक है। तो इसी शुभकामना के साथ पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत। स्वस्थ रहें, मस्त रहें।